अभी दोबारा से हम देखते हैं कि ग्रेटेस्ट अमोंग टू नंबर, इसमें क्या है कि बस एक ही चीज़ ख्याल रखनी है कि अभी इसमें जो अगर दोनों नंबर इक्वल होगा तो ये कंडीशन हम नहीं करेंगे, क्योंकि हमें एक लाइन और इंक्लूड करनी पड़ेगी। तो इस बात का आप ख्याल रखें, मैं बार बार बोल रहा हूँ, बहुत लोग को ये पता नहीं चलता, बस इसी कंडीशन पे प्रोग्राम लिख देते हैं और अगर कोई नंबर इक्वल आ जाएगा तो वहाँ पे एरर आ जाता है। एरर नहीं आएगा मतलब वो हमें कुछ मिलेगा ही नहीं आउटपुट। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे अगर टू टू दे दिया तो हमारा आएगा कि जो second two is greater than two, जो कि एकदम फुल्ली रॉन्ग होगा। अब यहाँ पे क्या है कि मैंने ternary operator का यूज़ करके अभी मैं बताता हूँ कि इतने बड़े से प्रोग्राम को कैसे हम एकदम छोटा से छोटा कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे क्या है कि if number one num is greater than number two और यहाँ पे बस वही एल्स है। तो अगर टर्न-, ternary operator का पता है, मैंने बताया था पहले तो सही है, नहीं है तो जाके दोबारा से आप वो वीडियो देखो और फिर यहाँ पे आ जाओ, फिर क्लियर होगा। अब ये क्या है, इतने लंबे प्रोग्राम को अब क्या है कि इतने छोटे से में करते हैं। बाकी यहाँ पे अभी स्पेस नहीं था इसलिए मैंने स्कैन एफ दो नहीं लिया, तो यहाँ मैंने नंबर ही असाइन कर दिया। अगर यहाँ से यूज़र से आप ले भी सकते हो, नहीं ले सकते हो। यहाँ ये जानने से पहले हम एक चीज़ देखते हैं कि अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, प्रिंट एफ, यहाँ पे मैंने एक्स वाई जी लिखा तो ये हमारा एक्स वाई जी प्रिंट हो जाएगा, लेकिन ये हमारा प्रिंट हो जाएगा। हम इसको ऐसा भी कर सकते हैं, प्रिंट एफ, यहाँ पे हमने फाइव प्लस थ्री, तो ये फाइव प्लस थ्री जो है ये एट एज अ आउटपुट दे देगा। यानी कि ये जो है ना, हम प्रिंट एफ एक फंक्शन है, अगर हम इसमें बहुत सारे आर्गुमेंट देंगे तो ये कैलकुलेट भी करता है। तो ये जो होगा हमारी आगे वाली आने वाली जो लाइफ है बहुत इजी कर देगा। तो इस, इसी का हम फ़ायदा उठा के एक सिंपल सा प्रोग्राम करते हैं। तो अब यहाँ पे क्योंकि फाइव प्लस थ्री दे देगा। अब यहाँ पे क्या है कि मैंने पहले तीन नंबर, दो नंबर लेते हैं ए और बी। इस दोनों में मैंने ternary operator का यूज़ करके बताया था। क्या बताया था, इसको चेक करेंगे। यहाँ पे A is greater than B question mark A colon B. इसका क्या मतलब हुआ कि ये कंडीशन चेक करे, अगर ये ट्रू होता है, अगर ये ट्रू होता है तो ये वाला एक असाइन हो जाएगा, और अगर फॉल्स होता है तो ये वाला, और यहाँ पे हमने एक एन दे दिया तो ये वाला नंबर असाइन हो जाएगा इसमें। तो इसी का हम यूज़ करते हैं प्रिंटफ में। तो अब क्या है कि यहाँ पे मैंने प्रिंटफ एक फंक्शन ले लिया। <coughs> सॉरी, यहाँ पे परसेंट डी, यहाँ पे हमारा डबल कोट्स बंद हो गया और यहाँ पे हमने फिर वो स्टेटमेंट दे दिया। अभी जैसे मैंने बताया फाइव प्लस थ्री, तो वो हम लिख सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब यहाँ पे क्या है कि number one is greater than number two, ternary operator use किया मैंने। तो अगर नंबर वन हमारा ग्रेटर है तो क्या होगा, नंबर वन रिटर्न कर देगा, और अगर ये फेल्स हो गया तो नंबर टू हो गया। सिंपल एक लाइन में हमारा जो प्रिंटफ है, इतने सारे ये जो इफ़ वाले हैं ये सब, ये सारे जो है एक लाइन में हमारा प्रोग्राम डन। तो ये जो होगा सिंपल एक लाइन में वो हम कंपेयर कर सकते हैं कि दो नंबर में से ग्रेटर कौन है। तो आपके लिए एक ये क्या बोल सकते टास्क रहा कि आप खुद से एक बार थ्री नंबर का वो जो हमने किया था लास्ट टाइम, हाँ थ्री नंबर वाला, हाँ तो जो थ्री नंबर वाला था उसमें कि कैसे हम ternary operator के थ्रू करेंगे और वो भी हमारा एक लाइन में हो जाएगा। तो यानी कि ऐसे जो बीस पच्चीस लाइन हमारी जाएंगी लॉजिक में, तो वो अगर हम टर्नरी के थ्रू करते हैं तो वो एक बार में हमारा एक लाइन में ख़त्म हो जाएगा।